हाय, आज हम बनाएँगे Samak ke chawal ki kheer। तो ये हमने Samak ke chawal लिए हैं जो व्रत के लिए होते हैं। हमने ये तकरीबन एक कटोरी लिए हैं, पचास ग्राम। ये हमारी छोटी कटोरी है। ये बिल्कुल छोटे-छोटे होते हैं। तो हमने ये अपने एक बड़े बर्तन में डाल दिए हैं। अब इनको हम एक गिलास पानी डाल के भिगो के रख देंगे। तो सबसे पहले हम अपने चावल भिगो के रखेंगे। अब हम अपनी खीर बनाने के लिए चलते हैं। तो हमने अपनी गैस ऑन कर ली है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो हम दूध तकरीबन दो बड़े गिलास डाल रहे हैं। ये सात सौ पचास एम एल दूध है। मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, आप चाहें तो टोंड दूध भी ले सकते हैं। तो मैंने ये फुल क्रीम सात सौ पचास एम एल दूध लिया है। अब इस दूध को हम गर्म होने देते हैं जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। तो ये हमारे दूध में उबाल आ गया। अब इसमें हम अपने चावल ऐड कर देंगे। हम सारे चावल डाल देंगे धीरे धीरे करके। चावलों को हमने अच्छे से साफ पानी में धो लिया था। चावल को आप अच्छे से एक या दो बार साफ पानी में धो लें भिगोने के बाद। अब हम इनको मिक्स कर देंगे अच्छे से, नहीं तो हमारी खीर नीचे लग जाएगी। तो ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे लगातार इसी तरह से चलाते हुए दो मिनट तक पकाएंगे। Samak ke chawal ki kheer बहुत ही जल्दी बन जाती है, इसमें बहुत टाइम नहीं लगता। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से दस मिनट लगते हैं। ये देखिए ये बनने के लिए तैयार हो गई है। इसकी पहचान यही होगी कि जब ये आप ऐसे चम्मच से गिराएंगे तो पहले दूध गिर रहा है और चावल रुकते हैं, तो अभी ये बनके तैयार नहीं हुई है। जब आपको लगे कि खीर और चावल एक साथ नीचे आ रहे हैं तभी ये चावल की खीर बनके तैयार होती है। अभी हम आम जब भी डाल के देखेंगे तो दूध पहले आएगा और चावल बाद में, तो ये अभी तैयार नहीं हुई है। अब देखिए हमारी तैयार हो गई है। अब जब हम इसको चम्मच से गिराएंगे तो दूध और चावल एक साथ गिर रहे हैं, तो हमारी Samak ke chawal ki kheer बन के तैयार हो गई है। अब हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। अब हम इसमें हमने अपनी तीन इलायची जिनको कूट लिया है तो उनका पाउडर डाल देंगे। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है खीर में।
अब हम अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। मेरे पास किशमिश है तो मैंने इसमें किशमिश डाल दी है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम मीठा डालेंगे। तो मैंने ये खांड ली है, मेरे पास खांड है, मैं खांड इस्तेमाल करती हूँ। तो मैंने ये खांड डाली है एक कटोरी, तकरीबन सेवेंटी फाइव ग्राम्स खांड है ये। तो मैंने इसको मिक्स कर दिया है। आप चाहें तो चीनी डाल सकते हैं या और आपके कोई और मीठा डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। अब Samak ke chawal ki kheer बन के तैयार हो गई है। हम अपने बाउल में निकाल लेते हैं। ये हमने अपने बाउल में निकाल ली है खीर। अब हम इसमें ऊपर से थोड़े कटे हुए बादाम डाल देंगे। आपको हमारी खीर कैसी लगी ज़रूर बताएं। धन्यवाद।